नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित Astrologer. आज हम बात करेंगे सोमवार के मार्केट के लिए। सोमवार के मार्केट में क्या स्थिति बनेगी, क्या आपका राशिफल रहेगा और Nifty में क्या स्थिति बन सकती है, इसके बारे में आप लोगों को जानकारी दूंगी। जैसा कि आज का मार्केट जो है Nifty का बहुत ज़्यादा गिरा और जो है कि मार्केट में ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली। इसका कारण भी क्या है यह भी आप लोगों को बतलाऊंगी, क्योंकि कल आप लोगों को वीडियो नहीं मिल पाया था, हमारे क्लाइंटों को ही जानकारी थी। और जैसे भी समय मिलता है मैं वीडियो ज़रूर बनाती हूँ। चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। इसके साथ जो है आपके लिए Disclaimer पढ़ना अति अनिवार्य है, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारी सारी गणनाएँ रहती हैं एस्ट्रोलॉजी के बेस पे रहती हैं। तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार क्या स्थिति बनेगी यह ज़रूर बताऊंगी सोमवार के दिन। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दिसंबर का आखिरी सप्ताह चल रहा है और ऐसी स्थिति जैसे कि ग्रह स्थिति बनी हुई है, तो इसमें हमने देखा कि Nifty जो है पुनः सत्रह हज़ार सात सौ के आसपास पहुंच गया है। और हो सकता है यदि ग्रह स्थिति इसी प्रकार की आगे भी निर्मित हुई तो आपका मार्केट सोलह सौ का रेंज भी छू, सोलह हज़ार का रेंज भी छू सकता है। तो इस प्रकार से जो है ग्रह स्थिति के अनुसार आगे क्या गणनाएँ बनती है वह मैं आप लोगों को जानकारी दूंगी। कमोडिटी के लिए, गोल्ड सिल्वर के लिए बहुत सारे लोगों के मैसेज हैं कि उसमें क्या हो सकता है, कृपया बताएं। तो इसके लिए भी दूसरा वीडियो बना रही हूँ, वह भी आप देखना ना भूलें। चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आप हमारे कार्यालय से gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि का दैनिक, वीकली और मंथली प्रेडिक्शन प्राप्त कर सकते हैं। अब हम देखेंगे कि सोमवार का मार्केट क्या रह सकता है। तो जैसा कि आज जो है ज़बरदस्त गिरावट देखने को मिली है और क्योंकि आज चार ग्रहों का एक साथ योग बना था धनु राशि पे, तो जैसे भी ग्रहों की युति दृष्टि पड़ती है, जैसा कि मैं आप लोगों को हमेशा बतलाती हूँ, लेकिन यह किस समय काम करेगी यह हम ज्योतिष की जो है सूक्ष्म गणनाओं के आधार पर इसको जान सकते हैं कि कब ऐसा विशेष योग बनेगा कि ऐसी स्थिति बनेगी। तो जी हाँ दोस्तों, आज बहुत से लोगों के फ़ोन भी आए कि वीडियो नहीं आया, तो किसी कारण से कल का वीडियो नहीं बन पाया था, नहीं तो आप लोगों को भी जानकारी रहते कि मार्केट गिरेगा। अब हम देखते हैं कि सोमवार का मार्केट क्या हो सकता है। और सोलह छब्बीस दिसंबर दो हज़ार बाईस सोमवार का दिन रहेगा और श्रवण नक्षत्र रहेगा। मकर राशि का प्रभाव पूरे दिन रहेगा। पाँच बजे के बाद से जो है धनिष्ठा नक्षत्र का प्रभाव आ जाएगा और पंचक भी शुरू हो जाएंगे। तो इन सब के प्रभाव से भी मार्केट में जो है उथल पुथल मच जाती है और इसकी क्या स्थिति बनेगी यह मैं आप लोगों को बतलाऊंगी। तो सबसे पहले हम देखेंगे राशिफल। राशिफल के लिए क्या स्थिति बनी हुई, किसको लाभ किसको हानि के योग बने हुए हैं।
तो जी हाँ दोस्तों, ग्रह स्थिति के अनुसार यदि हम देख रहे हैं तो मेष राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है, वृषभ राशि वालों के लिए लाभ का योग बना हुआ है, मिथुन राशि वालों के लिए मिश्रित योग है लाभ हानि का, लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। और कर्क राशि वालों के लिए लाभ का योग है, सिंह राशि वालों के लिए पूर्ण हानि का योग समझ में आ रहा है, काम ना करें या बहुत ही सोच विचार के काम करें। और कन्या राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है। तुला राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग बना हुआ है। वृश्चिक राशि वालों के लिए हानि मिश्रित योग है लाभ हानि का, तो लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर हो जाएं। धनु राशि वालों के लिए लाभ का योग है। मकर राशि वालों के लिए पूर्ण हानि का योग बना हुआ है और कुंभ राशि वालों के लिए भी हानि का योग बना हुआ है। मीन राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ है। तो जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों के लिए लाभ का योग बना है वह काम करके मार्केट में लाभ ले सकते हैं। लेकिन यह गणना जो है आप लोगों को दी जाती, लेकिन आप चालू नाम की राशि, जन्म नाम की राशि देख सकते हैं, लेकिन अधिक सूक्ष्म परीक्षण हमें अपनी जन्म पत्रिका से ही करवाना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि मार्केट का क्या हाल हो सकता है, Nifty और की क्या स्थिति बन सकती, कितने लेवल कितना काम कर सकता है। तो यदि हम आज का मार्केट देखते हैं तो मार्केट में ज़बरदस्त गिरावट हमें देखने को मिली है। मार्केट ओपन हुआ था सत्रह हज़ार नौ सौ सतहत्तर पे और जो लो गया सत्रह हज़ार सात सौ उन्यासी और जो हाई गया था अठारह हज़ार पचास। तो जी हाँ सो दोस्तों, आप अनुमान लगा सकते हैं कि लगभग तीन सौ पॉइंट के आसपास की गिरावट हमको देखने को मिली और इसके साथ जो बंद हुआ था सत्रह हज़ार आठ सौ छः पे ये बंद हुआ था। तो यदि हम ग्रह स्थिति देखते हैं तो सोमवार के मार्केट में लगभग बारह बजे तक यहाँ अप डाउन की स्थिति बराबर बनेगी और मार्केट कुछ अप में ओपन होकर के फिर अप डाउन चलेगा आपका मार्केट और बारह बजे के बाद जो है कुछ सुधार की संभावनाएं बन सकती हैं। तो यह स्थिति हो सकती है और लेवल जो रह सकता है लगभग आपका मार्केट जो है ग्रह स्थिति के अनुसार यदि हम गणना करते हैं तो लगभग साठ पॉइंट से लेकर के लगभग एक सौ तीस पॉइंट के बीच में कार की समझ में आ रहे हैं। जानकारी अच्छी लगे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन अवश्य दबाइए। और आप बहुत से लोग पूछते हैं कि आपकी फ़ीस रहती है, तो जी हाँ, हमारा जो जो रिपोर्टें बनती हैं सारी चार्जेबल रहती हैं। इसमें आप लेवल जान सकते हैं, कब अधिक कब तेज़ी के योग बनेंगे यह भी आप जान सकते हैं। और चार्जेबल रहता है, जन्म पत्रिकाएँ भी आप जो दिखलाते हैं चार्जेबल रहती हैं, उसके द्वारा भी आप यह जान सकते हैं कि कब तेज़ी के योग बने। कुंडली के आधार पर आप ये जान सकते हैं कि आपके शेयर बाज़ार में किस प्रकार के योग हैं, लाभ के योग बने हैं या हानि के योग बने हैं। तो यह यदि आपकी कुंडली में मार्केट से लाभ के योग हैं तो ज़रूर आप मार्केट में काम करके पैसा कमा सकते हैं, और यदि हानि के योग बने हैं तो आप लाख ही प्रयत्न कर लें, आपको नुकसान ही नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यह स्थिति भी आप समझ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।